के लिदा था? क्या था आपना ऐसी तो था A A ने B को प्रॉपर्टी ट्रांसफर की और उसने उसको ये बोला कि तू पटी जो है C को ट्रांसफर कर सकता है कैसी बोला था अपने ने? पैमली मेंबर का तो वर्ड ये यूज़ किया आपने ने शाहिए? ऑखे से कहते हैं ठीक है तो अब पने चलते हैं थिदे हैं अब आते हैं इसके अंसर पर कि अपने निकल बढ़ा है एपसलूट ए रीश्टेंट हमने पढ़ा था एपसलूट और रीश्ट्रेंट को जंडर मतलब कि absolute का मतलब होता है absolutely रोका जाए partial का मतलब क्या होता है कि उसको एक partial रोका जाए ठीक है फिर आया एक case रोशर वर्सिज रोशर इसमें क्या हुआ कि ए ने बी को प्रोपर्टी ट्रांसफर की ठीक है प्रोपर्टी की इक वीमत है दस लाग रुपर और इसको बोला कि आप आगे ट्रांसफर कर सकते हैं और दस हजाद से जादा नहीं दस हजाद से जादा नहीं ट्रांसफर करते हैं प्रोपर्टी ट्रांसफर हुई यह कंडिशन है कि आगे ट्रांसफर कर सकते हैं पर दस लाग रुपर की प्रोपर्टी है प्रोपर्टी कीमत है दस लाग रुपर अब क्या हुआ जब उसने दस हजाद तो बेची नहीं होग उसने ग्यागे दस लाग की प्रोपटी उसने दस लाग में बेची यह बाई साब इसको एक प्रोपटी नहीं है या तो यह बोले कि भी दसलाग रोकिती तो पैसा ही नहीं ले सकता है तो फोट है उसको तो पैसा ले सकता है और made बेच्वूर वा हुआ उनने का सरी पार्शन रीस्ट्सरेंड है USitionally तस कहता है maxim mostdies लागा वगा सकते हो absolute का हम मतलब मानते हैं अगर general निकाले तो यही होता है किसी को पूरी तरह से बांग देना अगर उसके पास कोई एड भी रास्ता है तो वह absolute नहीं है जैसे अगर मैं यह बोलूं कि भई पानी है तो पानी अगर पूरा हमने उसको कुवे में कर दिया तो वह absolutely restraint है पर अगर कुवे में से अगर हलका सा भी छेद है तो वह absolutely restraint नहीं है यह मैं बात मानता हूं यह court ने बोला कि भई यह बात सही है बट अगर हम इसको इतना strict sense में लगाएंगे ना तो हम justice ने प्रिवेल करवा पाई अगर यह sense में हम इस condition को लगा दें कि यहाँ पार्चल रिच्ट्रेट है आप दस हजाद उपर नहीं बेश सकते तो यहाँ justice थोड़ी हो रहा है यहाँ justice नहीं हो रहा है उसके साथ प्रोपर्टी कीमत दस लाग है उसने दस लाग रुवे दिये हैं यहाँ वो दस हजाद से उपर नहीं बेश सकता तो यहाँ justice तो कहा हूँ और नो लाग रुवे नुक्सान हो रहा है उसका तो फोड ने कहा कि absolute को और partial को वर्ड में नही स्ट्रिक्ट वर्ड में नहीं इनको significance या दूसरी बाशा में बोलो इनकी applicability पर चेक करेंगे हूँ कि applicability का यहां मतलब क्या था वो कहते कि अगर मान लो यह है पूरा डबा यह है पूरा डबा जिसके हैं दस खाने एक दो ती चार पांच छे सार आठ दस एक दो तीन चार पांच छे ताथ आठ नो दस वो कहते अगर तो कुछ कह रहे हैं यह सब्सक्राइग है अगर तो तो किसी को यह करने कि भाई तो इस खाने में नी आएंगा और इस खाने में आएगा तो तो है पारशन अब बोलो गोल सकतक है तो चछों यह ऑंप क्यों यह कएते रोशर बस fautis रोशर में कोजाइब क Corn JR कि में आपको बांद दिया हर तरह से बढ़े ही नहीं बांदा पर अगर मिजोर्टी सिचुएशन में आपको बांद के छोड़ दिया तो हम उसको पार एपसुलूट ही लेंगे अगर मैं यह बोलूं कि आप प्रोपर्टी जो है दस लाग है अगर कोड कहती है अगर यह होता ना इसमें कि नो लाग तक बेश सकता है कोड कोई बास पार्शल मांद दस हजार पांच लाग छे लाग तो उसमें एपसुलूट लेंगे ऐसा ही एक और केस हुआ जिसमें को एक यासालो के लिए लिए को के लिए कि कंडिशन लगादी की 20 साल तक 20 साल तक आगे ट्रांसपर नहीं कर सकता तक तक तो यहां भी कोड ने का इद नहीं यह एपसुलूट रिश्टेंट कोड गरी 20 साल तक वो ट्रांसपर्ट कर सकता उसने प्रोपर्टी ली है अगर उसको बेच नहीं पड़े तो क्या करेगा कोई एक दो साल यहां बोटने बगार ऐसी बात भोली भी है कि अगर यहीं यहां तीन साल होते तो हम उसको पार्शल मानते को यहां कहने का मतलब मेरा यह है कि absolute और पार्शल को हमें स्ट्रिक्ट सेंस में नहीं लेना जस्टिस प्रिवेल करने के लिए जो भी हमारे सामने फैक्ट आता है जो भी फैक्ट आता है उस फैक्ट से अगर हमको लगता है कि हां यार अगर इसको पार्शली ले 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 तो इसके साथ जस्टिस नहीं होगा अगर आप आपको ऐसा लगता है तो वह condition void होगी आप applicability पर जाएंगे fact की अगर fact की applicability से यह लगता है कि वह absolutely restraint है अगर उसके पास जाने के 10 रास्तों में सिरफ एक दो ही रास्ते हैं तो वह क्या है absolutely restraint है अगर उसके जो restriction है वह उसके उपर बाद्य बन रही है कि वह उसको जकड़ देगी तो वह absolutely restraint चाहे उसके पास बचने का एक ही रास्ता हो और एक रास्ते को आप पार्शल में नहीं ला सकते कि इस concept को समझें कि पिर अपने वाले fact पर आते हैं कि concept को समझें यह रोशर वर्सी रोशर में code ने कहा क्या था ठीक है अब आते हैं अपने अपने fact पे रोशर वर्सी रोशर समझें कि वह absolute और पार्शल को जो है अब जो की अप्लिके बिल्टी पे लेना है तो यहां अब यहां क्या है जहां वो पूरी दुनिया के वह लाप वें सकता था अब पूरी दुनिया के लाप निवेसिता शिरफ यहां पर इंग बंदा है सी यह पूरा रास्ता उसके लिए बंदा है यह उसके लिए खुला है अब आप बताइए यह पार्चल होगा कि एबसलोट होगा अगर एप्ली के बन हम लगाएं तो क्या यह यहां बंदा के नहीं कि मोर मेजोर्टी ओफ टेसिस मतलब 70 परसेंट चोड़ो वह ओड़ने तो एक आता कि 50 नहीं 50 नहीं आधा आधा नहीं लेंगे 60-70 परसेंट तक का अगर 70 परसेंट तक का अगर प्रबंदग है तो हम बात दे लेंगे एबसलूट में लेंगे यहां पर बताईए 70 जोड़ी होगा हां जी यह एपसलूट होगा यह अपना एपसलूट होगा यह मैंने अब अपने बात आप भूलोगे नहीं एक दूसरी बात अब अगर आपका सेक्शन 10 एपसलूट पार्शल रीस्ट्रेंट के बेश पर अगर प्रैक्टिकल कोशन आता है तो आप उसको अच्छे से सोल्व करते होगे आता नहीं है अगर आएगा ना तो सिर्फ यह ही करता है यह आएगा यह मैक्सिमुम बोरों मैक्सिमुम वो क्या करेगा यह कहते है इससे उपर लेवल का कोश्चन नहीं बनाएगा क्यों क्यों कि एपसलूट और पार्शल की डेफिनेशन फैक्ट के उपर हर फैक्ट के उपर चलती है तो अगर मैंने यहां पांसा ज्यादा नाम लिख दी है तो पोश्चन पर डिस्प्यूट उठ सकता है कोश्चन पर डिस्प्यूट उठ जाएगा बोनस मांग देने पड़ जाएगा या फिर डिलीट करना पड़ेगा तो क्या लिखेगा यहीं लिखेगा कि मैक्सिमुम होगा कि सी के साथ डी और बस उसके अलावा वो इससे उपर लेवल पर ही नहीं जाएगा अगर कि और यह बोला कि या तो सी को बेच दे या डी को बेच दे और किसी को नी पेच सकता तब हम बोलेंगे कि जीए एपसुलिट